Hello guys, welcome to my channel. आशा करती हूँ आप लोग सभी स्वस्थ और अच्छे होंगे। तो आज मैं आप लोगों को विद्यार्थी जीवन के बारे विद्यार्थी जीवन के बारे में अनुच्छेद लिखना बताऊंगी। तो सबसे पहले हमको देखना है कि जब हम अनुच्छेद लिखते हैं तो उसका कुछ रूपरेखा हमको लिखना है। जैसे विद्यार्थी जीवन, विद्यार्थी जीवन में साधना काल, साधना का समय, उसके बाद आदर्श विद्यार्थी, विद्यार्थी और खेलकूद और विद्यार्थी जीवन का महत्व। हम जो विषय हम जो इस विषय में लिख रहे हैं उसके जो मेन मेन टॉपिक है उसको हमको रूपरेखा में लिखना है। तो अब हम देखते हैं विद्यार्थी शब्द विद्या और अर्थी के योग से बना है। विद्यार्थी शब्द किससे बना है? विद्यार्थी शब्द विद्या और अर्थी के योग से बना है, जिसका अर्थ होता है विद्या चाहने वाला। ठीक है, विद्या चाहने वाला जिसके जीवन का लक्ष्य विद्या प्राप्ति है। हर एक विद्यार्थी का जीवन का लक्ष्य होता है कि वो अपने जीवन में विद्या का अर्जन करे। या तो विद्यार्थी या तो व्यक्ति पूरे जीवन काल कुछ ना कुछ सीखते रहता है। सीखने की कोई भी उम्र नहीं होती है ना। हम जितना सीखेंगे उससे हमारा ज्ञान क्या होगा, उतना ही बढ़ते जाएगा। किंतु बाल्यावस्था तथा युवावस्था का प्रारंभिक काल विद्यार्थी जीवन काल होता है। जो हम बाल्यावस्था में है ना, बचपन से और युवावस्था का जो प्रारंभिक काल विद्यार्थी का जीवन काल होता है, उसी समय हम अपने आ, अपने फ्यूचर को बना सकते हैं। हम अगर शुरू से अच्छा पढ़ेंगे है ना, तो उससे हमारा क्या होगा, हमको ही फ़ायदा होगा। जो विद्यार्थी विद्या अध्ययन को साधना मानकर योगी की तरह समाधिस्थ हो जाता है, वही सफलता के शिखर पर पहुंचता है। मतलब विद्यार्थी एकदम विद्या तन मन धन से मतलब एकदम मन लगाकर उसी में ही समर्पित रहता है, तो उसी को ही सफलता मिलता है। विद्यार्थी जीवन में किया गया श्रम ही भविष्य को सुखद और सुखद और सुरक्षित बनाता है। इसका मतलब है कि विद्यार्थी जीवन में किया गया श्रम, अगर हम विद्यार्थी है और अपने जीवन में श्रम करते हैं, पढ़ते हैं, ज्ञान प्राप्त करते हैं, तो इससे हमारा जो भविष्य आने वाला जो समय वो सुखद और सुरक्षित हो जाता है। इस काल में विद्यार्थी जीवन की समस्त चिंताओं से मुक्त होकर अध्ययन के प्रति समर्पित रहता है। मतलब विद्यार्थी जीवन ही एक ऐसा जीवन है जिसमें वो सिर्फ और सिर्फ अध्ययन करता है, उसके जीवन में और भी कोई टेंशन नहीं होता है, वो सिर्फ अध्ययन में ही अपना समय अर्पित करता है। इस काल में समय पर सोना, समय पर उठना, समय पर भोजन करना, ब्रह्मचार्य का पालन तथा सतत परिश्रम करना एक आदर्श विद्यार्थी के गुण है। मतलब जो एक अच्छा विद्यार्थी होता है वो समय पर सोता है, समय पर खाता है, समय पर उठता है और ब्रह्मचर्य के नियम तथा लगातार परिश्रम करना एक आदर्श विद्यार्थी का गुण है। संयम नियम का पालन करने से ही विद्यार्थी अध्ययनरत होता है। मतलब अगर हम संयम से नियम से पालन करेंगे तो विद्यार्थी उसी में क्या हो जाते हैं, अध्ययन हो जाते हैं। विद्या आदर्श विद्यार्थी पाठ्यक्रम के अतिरिक्त अन्य पुस्तकें तथा पत्र पत्रिकाएं भी पढ़ते हैं। मतलब जो एक अच्छा विद्यार्थी होता है वो बुक के अलावा और भी पत्र पत्रिकाओं के द्वारा, दूसरे बुक के द्वारा वो अपने ज्ञान का अर्जन करता है और सादा जीवन और जो उच्च विचार में विश्वास करता है, जिसका जीवन क्या होता है, सिंपल होता है और उच्च उच्च विचार में विश्वास रखता है। विद्यार्थी के लिए यह परम आवश्यक है कि वह पढ़ाई लिखाई के अलावा खेलकूद में भी सामान्य रूप से रुचि ले। विद्यार्थी के लिए ये परम आवश्यक है कि वह पढ़ाई लिखाई के अलावा सिर्फ हमको पढ़ाई लिखाई नहीं करना, हमको खेलकूद में भी रुचि दिखाना चाहिए और इससे उसके मन तथा मस्तिष्क को बल मिलता है। अगर वो मतलब इससे अगर हम खेल, बच्चा अगर विद्यार्थी अगर खेलकूद करता है तो उसका जो दिमाग होता है वो क्या होता है, मस्तिष्क को बल मिलता है। और विद्यार्थी जीवन व्यक्ति के संपूर्ण जीवन की आधारशिला है, है ना। हम विद्यार्थी जीवन ही एक ऐसा समय होता है जिसमें वो दिन रात मेहनत कर कर अपने भविष्य को उज्जवल बना सकता है। तो विद्यार्थी जीवन ही परिश्रम का समय होता है। इस समय अगर कोई विद्यार्थी अच्छे से पढ़ लिख लेता है और अच्छे से ज्ञान प्राप्त करता है तो उसका भविष्य बहुत ही अच्छा होता है। इसी व्यक्ति, इसी समय व्यक्ति के जीवन के लक्ष्य का बीजारोपण होता है। मतलब विद्यार्थी जीवन में ही व्यक्ति अपना लक्ष्य ढूंढ लेता है कि मुझे डॉक्टर बनना है, मुझे इंजीनियर बनना है, मुझे पुलिस बनना है, तो उसमें अपना एक फोकस कर लेता है कि मुझे ये बनना है और वो जी जान से उस पर अपना लक्ष्य उसका लक्ष्य वही रहता है और वो उसी के लिए परिश्रम करता है। अतः कहा जा सकता है कि विद्यार्थी काल व्यक्ति के जीवन निर्माण का काल है, है ना। विद्यार्थी का विद्यार्थी का काल ऐसा होता है जिसमें व्यक्ति के जीवन का निर्माण होता है। तो I think आप लोगों को ये अनुच्छेद लेखन अब समझ में आ गया है। तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you.